नमस्कार विद्यार्थियों, मैं prashant jadhav Success Home TUTOR में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो आज हम देखेंगे कुछ अंग्रेजी के ऐसे शब्द जो कि हम रोज़मर्रा के जीवन में बोलते हैं और उसे हिंदी में क्या कहते हैं वो देखेंगे। तो listen carefully and pay attention. Now I am starting my session. So firstly we will watch जो पहला शब्द है नेवर माइंड, तो इसे हिंदी में क्या कहते हैं? नेवर माइंड को हिंदी में कहते हैं कोई बात नहीं। क्या कहते हैं नेवर माइंड को? कोई बात नहीं। तो उसके बाद जो आता है टू गुड, टू गुड तो उसको हिंदी में क्या कहते हैं? बहुत अच्छा। ध्यान में रखिए यह शब्द यदि हम अच्छी तरीके से सुनेंगे और देखेंगे इस वीडियो के माध्यम से तो ज़रूर हम अंग्रेज़ी अपना अच्छा कर सकते हैं, क्रिएटिव बना सकते हैं। तो फिर से देखिए, नेवर माइंड को हिंदी में कहते हैं कोई बात नहीं और टू गुड को कहते हैं बहुत अच्छा। तो आगे देखेंगे डोंट वरी, उसे क्या कहते हैं हिंदी में? चिंता मत करो। डोंट वरी उसे हिंदी में कहते हैं चिंता मत करो। और उसके बाद जस्ट कमिंग, जस्ट कमिंग हिंदी में इसे कहते हैं मैं अभी आ रहा हूँ, यानी मैं आ रहा हूँ। उसके बाद दैट्स इनफ, बस काफ़ी है। दैट्स इनफ उसे हिंदी में क्या कहते हैं? बस काफ़ी है। शट अप, हिंदी में उसे चुप रहो कहते हैं। हिंदी में क्या कहते हैं उसे? चुप रहो। उसके बाद कीप क्वाइट, कीप क्वाइट को हिंदी में क्या कहते हैं? चुप रहो। हिंदी में क्या कहते हैं कीप क्वाइट को? चुप रहो। हिंदी में कीप क्वाइट को चुप रहो कहते हैं। ओके, अगला देखेंगे माय प्लेजर। माय प्लेजर का अर्थ क्या है? मैंने खुशी से किया। हम बोलते हैं ना किसी को भी इट्स माय प्लेजर, यानी मैंने ये खुशी से किया। किससे किया? खुशी से किया। वेरी गुड अगला। वेरी फाइन अंग्रेज़ी का ये शब्द है वेरी फाइन जिसे हम हिंदी में कहते हैं बहुत ही बढ़िया। यदि कोई अच्छा काम किया हो किसी ने तो हम उसे कहते हैं वेरी फाइन यदि किसी स्टूडेंट ने स्टूडेंट्स ने अच्छे अंक प्राप्त किए हो परीक्षा में तो उसे कहते हैं very fine very fine marks you have taken for example for examination so next question this is super यह बहुत बढ़िया है। उसका हिंदी में अर्थ होता है, यह बहुत बढ़िया है। सी you soon तो इसे हिंदी में कहते हैं, जल्दी ही मिलेंगे। उसके बाद सी you tomorrow उसे उसे हिंदी में कहते हैं सी you tomorrow को कहते हैं, कल मिलेंगे। क्या कहते हैं उसे? कल मिलेंगे। और उसके बाद हम देखेंगे not at all not at all यानी बिल्कुल नहीं। Not at all का जो अर्थ होता है हिंदी में, बिल्कुल नहीं। और अगला जो लास्ट शब्द है लास्ट के जो शब्द है अ बिट मोर थोड़ा और। इसका अर्थ है अ बिट मोर का अर्थ क्या है? थोड़ा और। तो स्टूडेंट्स हमने कुछ आज अंग्रेजी शब्द और उनके हिंदी अर्थ यहाँ पर देखें, जो कि हम रोज़मर्रा के जीवन में यूज़ तो करते हैं, मगर उनके मतलब नहीं मालूम होते। तो आज ये वीडियो देखने के बाद आपको समझ में आया होगा कि क्या है अंग्रेज़ी और अंग्रेज़ी का हिंदी में जो ट्रांसलेशन है। तो स्टूडेंट्स, आपको ये जो वीडियो है ज़रूर पसंद आया होगा। तो मैं आपकी यहाँ पर विदा लेता हूँ। नमस्कार।